स्वागत है आप सभी का फाइव में कंसेप्ट के इस नए सीरीज़ में। यह है वीडियो नंबर 16। इस वीडियो में बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर। इंटरेस्टिंग इसलिए क्योंकि इस सवाल को अगर आप एक तरीके से देखेंगे तो ये गलत है, क्योंकि ये हर एक generator के साथ ऐसा नहीं होता है। और इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये सवाल जो इंटरव्यू वगैरह में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। अब आप सोच रहे होगे गलत है और इंटरव्यू पूछा जाता है, इसके पीछे का क्या रीज़न है, तो सारी बातें इस वीडियो में हम लोग करेंगे। और जो है इस वीडियो को देखने के बाद जो है आपको काफ़ी ज़्यादा generator के बारे में जो है क्लियरिटी मिलेगा, नॉलेज मिलेगा। तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए, आपको कुछ नया तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि generator में जो Armature winding होता है उसको हम stator पे करना ज़्यादा प्रेफर क्यों करते हैं। अब ऐसी बात नहीं है कि आप रोटर पे नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं और किया भी जाता है, पर हम कोशिश करते हैं और हम चाहते हैं चाहते हैं कि हमारा जो Armature winding है वो stator पे ही किया जाए। इसके पीछे काफ़ी सारे advantages है, बहुत सारा फ़ायदा है। तो सारी बातें इस वीडियो में हम लोग करेंगे। और अगर आपको नहीं पता है तो हम बता दें कि इसके पहले वाले वीडियो में जो है हमने back EMF के बारे में बात किया था और आपको बताया था कि जो डीसी motor होता है वो स्टार्ट होते वक्त ज़्यादा करंट क्यों लेता है। और उसी वीडियो में हमने ये भी बात किया था कि जो motor है और generator है उसके कंस्ट्रक्शन के बारे में बात की थी, उसके वर्किंग के बारे में बात किया था और वहाँ पे जो है हमने winding के बारे में डिटेल में बात किया था। आपको बताया था कि दो प्रकार का winding होता है, एक field winding होता है, दूसरा Armature winding होता है। और ये भी बताया था कि ज़रूरी नहीं है, चाहे हम motor की बात कर रहे हैं चाहे हम generator की बात कर रहे हैं, कि हमारा field winding हमेशा stator पर होगा और हमारा Armature winding हमेशा रोटर पर होगा। ये कुछ भी हो सकता है, हम stator पर भी कर सकते हैं, रोटर पर भी कर सकते हैं, चाहे motor की बात कर रहे हैं चाहे generator की बात कर रहे हैं। और इवन हमने ये भी जो सवाल लिया है कि जो generator में हम लोग stator को Armature winding से क्यों करते हैं, ये भी जो है थोड़ा टेक्निकली गलत है। क्योंकि अगर आप डीसी मशीन की बात करें, चाहे generator की बात कर रहे हैं, चाहे motor की बात कर रहे हैं, वहाँ पे हमारा जो field winding होता है वो हमेशा stator पे होता है और Armature winding जो है हमेशा वो रोटर पे होता है। बट अगर आप SynchronousMachine की बात करते हैं तो चाहे motor हो या generator हो, वहाँ हमेशा जो Armature winding होता है उसको stator पे किया जाता है और जो field winding होता है उसको रोटर पे किया जाता है। तो अगर सवाल कुछ ऐसा होता है कि SynchronousMachine में जो हमारा Armature winding होता है उसको stator पे क्यों किया जाता है, तो वो ज़्यादा टेक्निकली करेक्ट होता है। पर इंटरव्यू में आपसे ऐसा नहीं पूछा जाता। इंटरव्यू पूछा जाता है कि generator में generator में हम लोग Armature winding को stator पे करना ज़्यादा प्रेफर क्यों करते हैं, क्योंकि अगर प्रैक्टिकल सिनेरियो देखोगे, जब भी हम जनरेशन की बात करते हैं तो हम देखेंगे कि कहाँ कहाँ से electricity हमें मिलता है। अगर आप सारे जनरेटिंग स्टेशन को देखेंगे तो आपको पता चलेगा जो टोटल electricity है, टोटल जो बिजली है उसका सेवेंटी टू एटी परसेंट या उससे भी ज़्यादा जो है बिजली हम इस Synchronous generator की मदद से जनरेट कर रहे हैं। यानी कि जब भी हम जनरेशन की बात करते हैं तो ये जो SynchronousMachine है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। और जब हम लोड साइड की बात कर रहे हैं, यानी कि जहाँ पे हम इस इलेक्ट्रिकल पावर को यूज़ में ले रहे हैं, तो वहाँ पे हमारा इंडक्शन और डीसी मशीन इंपॉर्टेंट बनता है। तो आपको ये सारी बातें पता होना चाहिए, आंसर तो पता होना ही चाहिए, बट ये जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन है वो भी आपको पता होना चाहिए। यानी कि अगर इंटरव्यू में इस तरीके के सवाल आपसे पूछा जाता है और वो मेंशन नहीं करते हैं कि हम कौन से generator की बात कर रहे हैं, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है आपको समझना है कि वो Synchronous generator की बात कर रहे हैं और उसके ही हिसाब से जो है हमें आंसर करना है। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं Synchronous generator के बारे में। तो सबसे पहला सवाल तो यही आता है कि इसको हम सिंक्रोनस क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इंडक्शन मशीन का तो हमें समझ में आ रहा है क्योंकि वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल में काम कर रहा है, तो हमने इंडक्शन दे दिया।
डीसी मशीन का भी हमें समझ में आ रहा है वो डीसी करंट के ऊपर काम करता है, तो हमने डीसी दे दिया। ये सिंक्रोनस का क्या कहानी है? तो देखिए इसका जो रोटर होता है ना, चाहे हम motor की बात करें चाहे हम generator की बात करें, इसका जो रोटर होता है वो सिंक्रोनस स्पीड में रोटेट करता है। इसी वजह से जो है हमने इसको SynchronousMachine जो है नाम दे दिया। अब ये सिंक्रोनस स्पीड क्या होता है, आपको जो है इसके पहले वाली वीडियो में हमने बताया था कि जब कि जब भी हम थ्री फेज़ इंडक्शन motor को या थ्री फेज़ Synchronous motor के stator को हम थ्री फेज़ सप्लाई देते हैं तो वो एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। अब ये जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जिस स्पीड में रोटेट करता है उस स्पीड को हम सिंक्रोनस स्पीड कह रहे थे। अब ये कितना होता है इसको आप कैलकुलेट भी कर सकते हैं इस फॉर्मूला की मदद से, N S equal to one twenty F by P. यहाँ पे एफ जो है आपका सप्लाई फ्रिक्वेंसी है और पी जो है नंबर ऑफ पोल है, यानी कि हमारे motor या generator का कितना नंबर ऑफ पोल है। अब देखिए मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये जो इंडक्शन motor होता है वो कभी भी सिंक्रोनस स्पीड में रोटेट नहीं कर पाता, यानी कि उसका जो रोटर है वो कभी भी हमारे सिंक्रोनस स्पीड में रोटेट नहीं करता है। जिस स्पीड में हमारा मैग्नेटिक फील्ड रोटेट कर रहा है उस स्पीड में वो रोटेट नहीं कर पाता है। इसके पीछे भी एक प्रॉपर रीज़न है जिसके बारे में कभी हम और बात करेंगे। अब देखिए ये जो Synchronous motor है इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि इसका जो रोटर होता है वो हमेशा सिंक्रोनस स्पीड में रोटेट करता है और इसी वजह से जो है हम लोग इसको Synchronous motor कहते हैं। और हमारे generator के केस में भी जो हमारा रोटर होता है उसको हम सिंक्रोनस स्पीड में रोटेट करवाते हैं, इसी वजह से जो है हम उसको Synchronous generator कहते हैं। अब देखिए motor को तो हमें समझ में आता है, पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको अच्छे से बताया कि कैसे हमारा रोटर रोटेट करता है। पर हमारे generator में क्या होता है, हमारे generator का रोटर कैसे रोटेट करता है। अब देखिए इसके रोटर को रोटेट करवाने के लिए हम इसको मैकेनिकली कपल्ड कर देते हैं टरबाइन के साथ। अब ये टरबाइन क्या है, ये जो ग्रीन कलर का आप देख रहे हो बहुत बड़ा टरबाइन होता है। अगर power plant में आप जाएंगे तो बहुत बड़ी बड़ी टरबाइन होती है। तो उस टरबाइन की मदद से हम इसके रोटर को रोटेट करवाते हैं। इसके अंदर बहुत बड़ा बड़ा ब्लेड होता है। तो अगर ये, ये जो है स्टीम टरबाइन है तो इस स्टीम को हम लोग इनलेट करवाते हैं, बहुत ही हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर वाला स्टीम होता है, उसको इसका ब्लेड रोटेट करता है, उसका ब्लेड रोटेट करता है तो मैकेनिकली कपल्ड होता है हमारा रोटर के साथ, हमारा रोटर रोटेट करता है। अब देखिए ये जो Synchronous generator है वो दो प्रकार का होता है, हमने इसको दो बेसिस में क्लासीफाई किया है। अब किस बेसिस में हमने इसको कैटेगराइज कर दिया है, वो इस बेसिस में किया है कि इसके अंदर जो हम रोटर यूज़ में लेने वाले हैं वो दो प्रकार का होता है। SynchronousMachine में चाहे motor हो चाहे generator हो, एक तो सेलेंट पोल रोटर होता है, दूसरा सिलेंड्रिकल पोल रोटर होता है। सेलेंट पोल रोटर आपको ऐसा कुछ देखने मिलेगा, आप किताबों में देखोगे तो कुछ इस प्रकार का देखने मिलेगा, और सिलेंड्रिकल रोटर जो है कुछ इस प्रकार का दिखता है, और किताबों में देखोगे तो कुछ इस प्रकार का देखने आपको मिलेगा। अब दोनों का ही जो है अलग अलग नेचर है। मान लीजिए अगर आपको बहुत हाई स्पीड ऑपरेशन के लिए, बहुत हाई स्पीड में आपको motor रोटेट करवाना, बहुत हाई स्पीड में जो है आपको generator को रोटेट करवाना है, तो उस, उस वाले केस में जो है आप सिलेंड्रिकल रोटर को लगाएंगे। और ये जो, अ, generator आप देख रहे हैं इसके अंदर जो है हमारा सिलेंड्रिकल रोटर लगा हुआ है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है हम लोग thermal power plant में बहुत ही हाई स्पीड में जो है हमारे रोटर को रोटेट करवाते हैं।
जहाँ पे हमारा ज़्यादा स्पीड का रिक्वायरमेंट नहीं है, जैसे कि हाइड्रो power plant, तो हाइड्रो power plant में भी Synchronous generator हम यूज़ में लेते हैं, पर वहाँ पे जो हमारा रोटर यूज़ में लेते हैं वो सैलिएंट पोल रोटर होता है। तो इतना जो इन्फॉर्मेशन है वो कंस्ट्रक्शन के हिसाब से सफिशिएंट है। अब हम winding के बारे में बात करते हैं। अब देखिए जो रोटर है, चाहे हम सैलिएंट पोल रोटर यूज़ में ले रहे हैं, चाहे सिलेंड्रिकल रोटर यूज़ में ले रहे हैं, इसमें हम winding करते हैं। और winding हम किस बेसिस में करते हैं कि हमें कितना नंबर ऑफ पोल चाहिए, तो हमने जो है winding कर दिया। अब winding करने के बाद क्या करते हैं, इसको डीसी एक्साइटेशन देते हैं। डीसी एक्साइटेशन मतलब इस winding में हम डीसी करंट को फ्लो करवाते हैं, डायरेक्ट करंट को फ्लो करवाते हैं। ये जो हमारा डीसी सप्लाई होता है उससे कनेक्ट करते हैं, हम एसी से नहीं करते हैं, समझ में आ रहा है। और जो हमारा Armature winding होता है जिसको हम stator में करते हैं, वो हमारा थ्री फेज winding उसमें किया हुआ रहता है। अब इसमें जब हमने करंट को फ्लो करवाया तो हमारा फ्लक्स क्रिएट होता है, मैग्नेटिक फील्ड बनता है, हमारा जो है पोल का फॉर्मेशन होता है। फिर जब उसको हम लोग टरबाइन की मदद से रोटेट करवाते हैं तो हमारा फ्लक्स कट करता है Armature winding में और हमारा ईएमएफ इंड्यूस होता है, वोल्टेज इंड्यूस होता है। फिर हम जो है उसको लोड कनेक्ट करके जो है हम लोग करंट निकाल लेते हैं, हम लोग को पावर मिल जाता है वी इंटू आई। चीज़ें समझ में आ रही है, बड़ी ही सिंपल है। पिछले वाले वीडियो में भी ये चीज़ें मैंने आपको बताई थी। अब सवाल आता है कि भाई हमने जो है Armature winding को stator पे ही क्यों किया, हम रोटर पे भी तो कर सकते थे। जी हम कर सकते थे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, हम कर सकते हैं, पर हमें stator पे क्यों किया, उसके ऊपर क्या-क्या हमें फ़ायदा मिलने वाला है, ये सारी बातों को जो हम लोग डिस्कस करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपको और एक बात बताते हैं कि ये जो Armature winding होता है इसे हम हाई पावर winding भी कहते हैं, और ये जो field winding होता है इसे हम लो पावर winding भी कहते हैं। अब ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि आपको पता है इस Armature winding में ही हमारा ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, यहीं पे हमारा वोल्टेज इंड्यूस हो रहा है, यहीं पे हम पावर को जनरेट कर रहे हैं, और पावर को जो जनरेट करते हैं बहुत ज़्यादा जनरेट होता है। अब ये जो पर्टिकुलर generator देख रहे हैं, ये इसका जो एक्टिव पावर का जो हमारा रेटिंग है वो 500 मेगावाट है। अब 500 मेगावाट मतलब कितना होता है, यानी कि 5 के अगर आप 9 ज़ीरो लगा दें उतना वाट पावर को ये जो एक घंटे में ये जनरेट करके हमें देता है। तो इतना ज़्यादा वो पावर की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। और field winding में हमें इतना ज़्यादा पावर का रिक्वायरमेंट नहीं होता, यहाँ पे हम पावर देते हैं इस रोटर को। इस पर जो कंडक्टर, इस पर जो winding हमने किया है, इसमें हम डीसी करंट को फ्लो करवाते हैं और उतना ही करवाते हैं कि हमारा फ्लक्स क्रिएट हो जाए, हमारा पोल का फॉर्मेशन हो जाए, बस हमारा काम खत्म हो जाएगा। तो आपको समझ में आया कि इसको हाई पावर winding कहा क्यों, क्यों कहा जाता है Armature winding को, और फील्ड को लो पावर winding क्यों कहा जाता है। तो अब हम रीज़न के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो सबसे पहला रीज़न और सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न ये है कि ये हमारे सिस्टम को बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिकल और इफ़िशिएंट बना देता है। अगर हम Armature winding को stator पे करते हैं तो हमारा सिस्टम बहुत ज़्यादा इफ़िशिएंट हो जाता है और साथ ही साथ इकोनॉमिकल भी होता है। अब देखिए ये जो सेंटेंस है आप कहीं भी चिपकाएंगे चिपक जाएगा, पर इसके पीछे का जो प्रॉपर रीजनिंग है, जो प्रॉपर एक्सप्लेनेशन आपको पता होना चाहिए, वो इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है कि अच्छा ऐसा क्यों, बताइए ये ज़्यादा इफिशिएंट क्यों होता है, ज़्यादा इकोनॉमिकल हमें क्यों बनाता है, तो आपको पता होना चाहिए इसके पीछे का रीज़न। ऐसा है कि अगर आप Armature winding को रोटर पे करते हैं तो क्या होता है, हमारा थ्री फेज winding जो है हमारा रोटर पे करना पड़ता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम कर देते हैं। पर, पर वहाँ से पावर लेने के लिए, यानी कि जनरेट कर रहे हैं पावर तो हमें बाहर भी लेना पड़ेगा ना, तो जनरेट करने के लिए बाहर जब लेंगे तो क्योंकि हमारा winding रोटर पे है तो किसी भी रोटेटिंग बॉडी से अगर पावर लेना है, यानी कि अगर हम generator की बात कर रहे हैं या पावर देना है यानी कि हम motor की बात कर रहे हैं, तो हमें एक स्पेशल अरेंजमेंट की ज़रूरत पड़ती है। स्लिपरिंग और कार्बन बस को यूज़ में हम लेते हैं।
अब ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि अगर हम डायरेक्ट कनेक्शन कर दें, डायरेक्ट कनेक्शन करेंगे तो हमारा रोटर रोटेट करेगा तो हमारा कनेक्शन जो है टूट जाएगा। इसलिए जो है हम लोग स्लिप रिंग और कार्बन ब्रश का यूज़ में लेते हैं। ये स्लिप रिंग क्या होता है? स्लिप रिंग जो है हमारा रोटर के साथ डायरेक्ट कनेक्टेड होता है और जो ब्रश होता है वो हमारे स्लिप रिंग के साथ कनेक्टेड होता है, वो स्लाइड कॉन्टैक्ट में होता है। यानी कि हमारा स्लिप रिंग रोटेट करता है, हमारा रोटर रोटेट करता है, स्लिप रिंग उसके साथ रोटेट कर रहा है, पर हमारा जो कार्बन ब्रश है वो एक ही जगह स्टैटिक रुका हुआ है और उसके साथ जो है फ्रिक्शन क्रिएट हो रहा है, मतलब घिस रहा है और उसके साथ पर प्रॉपर कॉन्टैक्ट में है, ताकि जो भी इलेक्ट्रिसिटी हमने जनरेट करेंगे उसको वो बाहर ले पाएगा। चीज़ें समझ में आ रही है? तो अगर हम इस थ्री फेज Armature winding को रोटर पे कर देते हैं तो यहाँ से हमारा तीन टर्मिनल बाहर आएगा, और अगर हम न्यूट्रल की भी बात करें तो चार टर्मिनल बाहर आएगा। तो पावर को यहाँ से एक्सट्रैक्ट करने के लिए, लेने के लिए कम से कम हमें तीन स्लिप रिंग और तीन ब्रशेस या तो चार स्लिप रिंग चार ब्रशेस, अगर न्यूट्रल को भी हम लोग कंसिडर कर ले, वो न्यूट्रल भी हम लोग बाहर निकालना चाहें तो हमें रिक्वायरमेंट होगा। पर अगर हम लोग field winding करते हैं रोटर पर तो क्या केस है हमारा, क्या सिनेरियो है वहाँ पे? तो वहाँ पर हमारे सिर्फ दो टर्मिनल आएगा, पॉजिटिव नेगेटिव, हम लोग डीसी करंट फ्लो करवाने वाले हैं, तो वहाँ पे हमारा दो कार्बन ब्रश और दो स्लिप रिंग का रिक्वायरमेंट होता है। और साथ ही साथ अगर आप ये Armature winding को रोटर पे करते हैं तो चूंकि ये हाई पावर winding है, यहाँ पे बहुत ही हाई पावर को हम जनरेट करते हैं, वो भी बहुत ही हाई वोल्टेज में करते हैं। जनरली आपका 11 किलो वोल्ट होता है, यानी कि 11,000 वोल्टेज या 25,000, पच्चीस हज़ार वोल्टेज, इतना हाई वोल्टेज में इस पावर को जनरेट किया जाता है। तो आपको स्लिप रिंग के बीच में जो इंसुलेशन भी प्रोवाइड करना होगा वो ज़्यादा करना होगा, ज़्यादा इंसुलेशन जो है आपको देना होगा। पर अगर field winding करते हैं तो वहाँ पे उतना ज़्यादा वोल्टेज के साथ हम लोग काम नहीं कर रहे होते, तो वहाँ पे कम भी इंसुलेशन देंगे तो आपको काम बन जाएगा। तो आपको समझ में आ रहा है कि कितना पैसा हम लोग यहाँ पे बचा रहे हैं। एक तो अगर हम लोग स्लिप रिंग का यहाँ पे कम बचत हो रहा है, अगर हम field winding जो है रोटर पे करते हैं, दो ही स्लिप रिंग और दो ही ब्रशेस का रिक्वायरमेंट हो रहा है, और दूसरा इंसुलेशन भी कम हम लोग को लगाना पड़ रहा है। और साथ ही साथ आप जानते हो ब्रशेस के साथ ऐसा तो नहीं है कि एक बार लगा डाला लाइफ झिंगा लाला। यहाँ पे क्या होता है कि आपका ब्रशेस जो है समय के साथ घिस जाता है, क्योंकि हमेशा जो है फ्रिक्शन होते रह रहा है। तो आप क्या चाहोगे कि चार ब्रशेस को आप बदलना चाहोगे या जो है आप दो ब्रशेस को बदलना चाहोगे? तो आपको समझ में आ रहा है कि कितना पैसा हम बचा रहे हैं। तो ये जो इकोनॉमिकल टर्म है ना, ये हमेशा पैसे से जुड़ा हुआ है कि हम कितना, हमारा जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है, ऑपरेशनल कॉस्ट है और मेंटेनेंस कॉस्ट है, ये सबको मिला जुला करके जो है ना ये इकोनॉमिकल टर्म जो है हमारा बाहर निकल करके आता है और हमें बताता है कि भैया यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पैसा को हम बचा पा रहे हैं। और एफिशिएंट कैसे है? एफिशिएंट आप समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पे हम एनर्जी को कन्वर्ट कर रहे हैं, मैकेनिकल टू इलेक्ट्रिकल कर रहे हैं। तो मैकेनिकल टू इलेक्ट्रिकल एफिशिएंट बोलने का मतलब ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम एनर्जी को कन्वर्ट कर पा रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कम क्यों होता है? क्योंकि हमारा लॉसेस होता है। अब लॉसेस कई प्रकार का होता है हमारे generator के अंदर, उसमें से जो एक लॉस है जो आपने देखा कि वो जो कार्बन ब्रश है और जो हमारा स्लिप रिंग है वो जब रोटेट कर रहा है तो फ्रिक्शन हो रहा है, वहाँ पे हीट क्रिएट होता है, वहाँ पे भी लॉस हो रहा है। तो वहाँ पे हमारा अगर दो ब्रशेस है तो वहाँ पे हमारा कुछ लॉस होगा। अगर चार यूज़ में लेते हैं, अगर हम आर्मेचर रोटर में कर देते हैं तो चार हमें यूज़ में लेना पड़ेगा, तो वहाँ पर ज़्यादा होगा। चीज़ें आपको समझ में आ रही है। तो समझ में आ गया कि पहला स्टेटमेंट आपका एकदम क्लियर है। दूसरा जो हमारा पॉइंट हो सकता है वो ये हो सकता है कि अगर हम Armature winding को stator पे करते हैं तो हम इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से कूलिंग प्रोवाइड कर सकते हैं, यानी कि हमारा एफिशिएंट कूलिंग होगा। अब देखिए, कूलिंग प्रोवाइड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब क्यों ज़रूरी है? क्योंकि इतना हाई वोल्टेज, इतना हाई पावर के साथ जो है हमारा काम हो रहा है Armature winding में, और बहुत ज़्यादा लॉस भी होता है। अब ये जो सारा लॉस है ना वो हीट के फॉर्म में डिसिपेट होता है, सब गर्मी पैदा करता है। अब ये गर्मी को बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसको बाहर नहीं निकाले तो आपका इंसुलेशन डैमेज हो जाएगा, आपका generator ही ख़राब हो जाएगा, आप ऐसे समझ सकते हैं। तो इसे बाहर निकालना पड़ता है। तो अगर आप stator पे करते हैं, कूलिंग करना, उसका मतलब हीट बाहर निकालना ईजी होता है, हमें और भी कन्वीनियंट होता है, मतलब इफ़िशिएंट तरीके से आप कर पाएंगे अगर हम रोटर पे करें उसके कंपैरिजन में। तीसरा जो हमारा पॉइंट है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर हम Armature winding को stator पे करते हैं तो वहाँ पे हमें ज़्यादा स्पेस मिलता है, ज़्यादा स्पेस क्योंकि उसका डायमीटर काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, तो बहुत ज़्यादा कंडक्टर लगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा winding कर सकते हैं, ज़्यादा winding, ज़्यादा कंडक्टर, ज़्यादा EMF, ज़्यादा पावर को हम जनरेट कर सकते हैं। हम रोटर में ऐसा नहीं कर सकते। रोटर का हमारा जो है डायमीटर वो छोटा होता है, रोटर हमारा stator के अंदर होता है, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है कंडक्टर नहीं लगा सकते। मान लीजिए आपने लगा भी दिया, मान लीजिए लगा भी दिया तो होगा क्या, आपका रोटर जो है बहुत ही बल्कि हो जाएगा, बहुत ज़्यादा उसमें वेट आ जाएगा। क्योंकि stator पे अगर वेट आ जाता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि उसको रोटेट नहीं करना, हमारा रोटर को रोटेट करना है। और इस पर अगर रोटेटिंग बॉडी में हमारा ज़्यादा वेट आ जाता है तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इंक्रीज हो जाएगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हो जाएगा। मोटे मोटे तौर पे मैं यही कहना चाहता हूँ कि इसको मैकेनिकली बहुत स्ट्रॉन्ग बनाना होगा, अदरवाइज़ हमारा जो generator है वो डैमेज हो सकता है। तो यहाँ से आप दो पॉइंट निकाल सकते हैं। पहला पॉइंट कि आप ज़्यादा कंडक्टर लगा सकते हैं stator पर अगर करेंगे तो। दूसरा पॉइंट ये है कि हमारा ये मैकेनिकली स्ट्रॉन्ग होता है अगर आप ऐसा करते हैं तो, अदरवाइज़ जो है आपको मैकेनिकल स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपका जो है generator डैमेज हो जाएगा। चीज़ें एकदम क्लियर है। तो ये थे कुछ चार इंपॉर्टेंट रीज़न। इसके अलावा भी जो है अगर आप खोजना चाहेंगे तो काफ़ी सारे रीज़न मिल जाएगा, पर मेरे हिसाब से इतना सफिशिएंट है। उम्मीद आपको जो है ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। काफ़ी कुछ मैंने जो है बताई इस वीडियो में। अगर आपको पसंद है तो लाइक करके बताएं, कोई सवाल हो गया तो कमेंट सेक्शन में बताएं, कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं तो वही बता सकते हैं। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, till then take care, bye bye.